हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक नया अध्याय की शुरुआत करने वाले हैं, वो है chakbandi, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है consolidation. आज हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे कि आखिरकार ये chakbandi होता क्या है और chakbandi के अंतर्गत कुछ टेक्निकल टर्म है उसको भी समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग chakbandi को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए ये जो chakbandi जो है ना, ये दो पदों से मिलकर बना है, एक है चक और दूसरा है बंदी। ठीक है, चक प्लस बंदी। चक का मतलब होता है जमीन का टुकड़ा, खेत या खसरा या खेसरा कहिए या फिर प्लॉट। और बंदी का मतलब होता है बंद करना या इकट्ठा करना। तो कुल मिलाकर के आप यहीं से समझ सकते हैं कि जमीन के छोटे-छोटे टुकड़ों को, छोटे-छोटे खेतों को या खसरों को मिला करके एक जगह इकट्ठा करके उसे बंदी करना, बड़ा बनाना chakbandi कहलाता है। बस इसका शाब्दिक अर्थ देखा जाए तो यही होता है। ठीक है, चलिए इसको हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, लेकिन पहले यहाँ पर थोड़ा सा पढ़ देते हैं। जमीन यानी भूमि के टुकड़े को चक कहते हैं। ठीक है, और उस चक को चारों ओर से बंदी या घेरने को बंदी कहते हैं, और उसी घेरे हुए बड़े चक को chakbandi कहते हैं, या फिर उस प्रोसेस को हम लोग chakbandi कहते हैं। ठीक है, chakbandi में कार्य करने वाले कार्यकर्ता के न्यूनतम पद से उच्चतम पद के नाम के पहले chakbandi लगाया जाता है। ठीक है, यानी chakbandi का कार्य जो भी पदाधिकारी करेंगे उसके पहले उनका जो पद है उसके पहले जो है chakbandi लगाया जाता है। जैसे कि मान के चलिए, जिससे साफ पता चलता है कि वो chakbandi padadhikari, जैसे कि amin, amin के पहले chakbandi लगा दिया जाता है तो हो जाता है chakbandi amin. अगर कोई ऑफिसर है तो फिर उसके पहले chakbandi लगा दिया जाए, यानी चक-, chakbandi ऑफिसर कहा जाएगा। अगर कोई लिपिक है, लिपिक, तो उसके पहले chakbandi लगा दिया जाएगा तो chakbandi लिपिक हो गया। ठीक है, या कोई अधिकारी है तो chakbandi अधिकारी, समझ में आ रहा है ना। तो इस तरह से chakbandi पहले लगा दिया जाता है। chakbandi संबंधी कार्य जिस स्थान या मकान में किया जाता है उस स्थान या मकान को chakbandi कार्यालय कहते हैं। क्या कहते हैं? chakbandi कार्यालय। देखिए कार्यालय से के पहले chakbandi लगा दिया गया, मतलब chakbandi का कार्यालय। ठीक है, बस यही आपको समझना है। ठीक है, और भी यहाँ पर जो है चीज़ें कुछ लिखी हुई है, नोट की हुई है, लेकिन यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के माध्यम से समझाने का प्रयास करूंगा कि आखिरकार chakbandi का जो कार्य है वो किस तरह से होता है, उसका क्या प्रक्रिया है। ठीक है, केवल यहाँ पर पढ़ देने से ही नहीं होगा, ठीक है, उसको फील भी करना पड़ेगा, महसूस भी करना पड़ेगा। क्या, चलिए तो यहाँ पर हम लोग चलते हैं ब्लैक बोर्ड में। ठीक है, ये देखिए टॉपिक क्या है हमारा, chakbandi.
ठीक है, क्या है chakbandi? इंग्लिश में कंसोलिडेशन कहा जाता है। मान के चलिए दोस्तों कि एक बहुत बड़ा क्या है, मौजा है, यानी गांव है। इसमें क्या होंगे, हजारों की संख्या में प्लॉट होंगे, खेत होंगे, है कि नहीं। चलिए यहाँ पर शायद सौ प्लॉट भी ना बन पाए सही से, लेकिन हजारों की संख्या में प्लॉट रहते हैं, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर अगर मान के चलिए नक्शा है तो फिर चलिए नक्शा का तो यहाँ बात नहीं हो रहा है, समझिए ज़मीन का हमें बंदी करना है, ठीक है, एक जगह इकट्ठा करना है, लेकिन अगर नक्शा रहेगा तो वहाँ पर लिखा रहेगा मौजा का नाम या फिर मशहूर का नाम, ठीक है, थाना नंबर हो गया या फिर राजस्व थाना हो गया, जिला हो गया, चादर नंबर हो गया, पैमाना क्या है पैमाना लिखा जाएगा, ठीक है, ईस्वी यानी कब ये नक्शा बना है वो भी लिखा जाता है। ओके, चलिए दोस्तों, तो मान के चलिए कि ये सब जमीन है, प्लॉट है, ये सब खेत हैं। क्या है ये जो टुकड़ा टुकड़ा आपको दिख रहा है ना, ये सारे खेत हैं। ओके, मान के चलिए एक व्यक्ति ए है और उस ए का जो प्लॉट है ना, इस मौजा में, इस गांव में, एक यहां पर है, एक यहां पर है, एक यहां पर है और एक यहां पर है, यानी चार जगह प्लॉट है। और एक व्यक्ति मान लेते हैं बी है, एक जो कि एक यहां है, एक यहां है, एक यहां है और एक यहां है, ठीक है। इसी तरह से जो है और भी बहुत सारे कृषक होंगे जिनका एक ही जगह, मान के चलिए बी का तीन ही जगह प्लॉट है, ठीक है, एक का चार जगह, किसी का दो जगह होगा, किसी का छह जगह होगा। तो बहुत सारे यहाँ पर इस गांव में कृषक होंगे, बहुत सारे रैयत होंगे, लोग होंगे जिन जिनका जमीन जो है बहुत जगह होगा, ठीक है। घर यहाँ पर मान के चलिए ए का घर द्वार जो है यहाँ पर है, और जब खेती करने की बात आती है तो यहाँ पर जो जमीन थोड़ा बहुत होगा यहाँ पर भी खेती करेगा वो, ठीक है, यहाँ पर भी जाएगा खेती करने के लिए, यहाँ पर भी जाएगा, यहाँ पर भी जाएगा। तो इस बेचारा को जो है बहुत दौड़ कूद करना पड़ेगा, देखभाल करने में परेशानी में बहुत सारी परेशानी झेलना पड़ सकता है। और इस चीज़ जो है आप खुद से भी देख सकते हैं, अगर आपका ही ज़मीन है और चार पांच जगह है और खेती आप कर रहे हैं तो एक बार यहाँ पर समाप्त करेंगे, फिर वहाँ शिफ्ट होंगे, वहाँ समाप्त करेंगे। जब वहाँ काम कर रहे हैं तब पता चल रहा है इधर जो है सो जानवर खा जा रहे हैं खेती को, तो बहुत सारी चीज़ें हो, हो सकती है, ठीक है। उसी तरह से बी का भी हाल है, और बहुत सारे ऐसे भी रैयत होंगे जिनका अपना एक ही खेत होगा, एक ही प्लॉट होगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो भी हम जमीन का बात करेंगे, ध्यान दीजिएगा, जो भी जमीन का हम बात करेंगे वो chakbandi योग्य भूमि होगा। और chakbandi मुख्यतः उसी भूमि का किया जाता है जिसमें खेती किया जाता हो, यानी अगर खेती किया जा रहा है जिस जमीन पर, उसी का chakbandi किया जाएगा। अगर बस्ती का जमीन है तो उसका chakbandi नहीं किया जाएगा, ठीक है। अब भाई बस्ती है, अब छोटा छोटा प्लॉट होगा, सब अपना अपना घर बनाए हैं, अब उसका chakbandi होगा तो फिर बहुत नुकसान हो जाएगा। कैसे नुकसान होगा समझिएगा, चिंता नहीं कीजिए, ठीक है, बहुत सारा नुकसान हो जाएगा। या फिर मान के चलिए कहीं पर बागान है, ठीक है, तो उसका भी chakbandi नहीं किया जाएगा। या फिर मान के चलिए फैक्ट्री लगा हुआ है तो उसका भी chakbandi नहीं होगा। या फिर मान के चलिए कि और कुछ वैसा है, मान के चलिए कि कोई जनरल यूज वाला ज़मीन है, जैसे मैदान वगैरह, फील्ड वगैरह हो गया, ठीक है, शमशान घाट हो गया, या फिर मंदिर मस्जिद हो गया, ये सब का chakbandi नहीं होगा। तो कुल मिलाकर के आपको समझना है कृषि योग्य भूमि का मुख्यतः जो है chakbandi की जाती है, ठीक है। तो यहां पर ए को जो है भाई बहुत दिक्कत होगा क्योंकि इधर उधर जमीन है, बी को भी दिक्कत होगा, इसी तरह से अन्य रैयत होंगे जिनको दिक्कत होगा। अब क्या होगा, इस समस्या से निपटने के लिए जो है chakbandi किया जाता है। यानी इस ए के पास जो कृषि योग्य भूमि अलग अलग जगह है उसको एक जगह करने का प्रयास किया जाता है। अब कैसे किया जाए भाई, आखिर प्रयास कैसे किया जाएगा, किस आधार पर किया जाएगा? ऐसा भी हो सकता है कि इस जमीन में जो है यहां पर सड़क हो, अगर सड़क किसी जमीन के किनारे रहे तो फिर समझ लीजिए उसका वैल्यू क्या होता है, ठीक है। मान के चलिए कि ये वाला जमीन का जो है यहाँ पर सड़क है ही नहीं, तो इसका वैल्यू अलग होगा। अब एक ही मौजा का बात हो रहा है, एक ही गांव का बात हो रहा है, लेकिन देखिए यहाँ पर सड़क है तो इसका वैल्यू कुछ और होगा, यहाँ पर सड़क नहीं है तो इसका वैल्यू कुछ और होगा। यहाँ पर ये बस्ती के किनारे वाला जमीन है, बहुत ही अच्छा जगह है, उसके आसपास में स्कूल वगैरह है, तो इसका वैल्यू कुछ और होगा। तो यहाँ पर दो चीजें निकल के आ रही है, एक तो ए के पास कितना जमीन है, दूसरा कि उसका वैल्यू क्या है। तो विशेष रूप से जो है chakbandi के समय क्षेत्रफल, क्षेत्रफल और दूसरा चीज जो है उसका वैल्यू, उसका कीमत, ठीक है, उसका वैल्यू या कीमत कह लीजिए, को ध्यान में रखा जाता है। अब किया क्या जाएगा कि ए के पास मान के चलिए कि यहां पर जो है पांच कट्ठा जमीन है, कितना है, पांच कट्ठा जमीन है। यहां पर जो है तीन कट्ठा जमीन है, यहां पर मान के चलिए कि बारह कट्ठा जमीन है, और यहां पर मान के चलिए कि नौ कट्ठा जमीन है। तो यहां पर टोटल ए के पास कितना जमीन हो जाएगा, पांच तीन आठ, बारह आठ बीस और नौ उनतीस, यानी उनतीस कट्ठा जमीन हो गया। अब जब chakbandi होगा तो ए के पास चूंकि उनतीस कट्ठा जमीन है तो भाई chakbandi का मतलब होता है कि भाई जितना भी छोटा छोटा टुकड़ा है उसको एक जगह इकट्ठा करके बड़ा कर देना। तो भाई जमीन तो उठा करके तो ले जाने वाली चीज नहीं है कि भाई जमीन का छोटा छोटा टुकड़ा था उठा करके एक जगह कर दीजिए बस हो गया काम, ऐसा तो होगा नहीं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा भाई, इसके जमीन का वैल्यू भी निकालना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? वैल्यू की आखिरकार ये जो पांच कट्ठा जमीन है उसका वैल्यू क्या होगा। मान के चलिए इस, इसका वैल्यू जो है सो पंद्रह लाख है। मान के चलिए इस तीन कट्ठा का वैल्यू का दाम इसका पंद्रह लाख, इसका मान के चलिए कि तीन लाख है, तीन लाख है। बारह कट्ठा का जो वैल्यू है जो यहाँ पर है इसका मान के चलिए कि अठारह लाख है, ठीक है। और ये वाला जो जमीन रोड के किनारे है नौ कट्ठा है, इसका मान के चलिए कि बाईस लाख दाम है या फिर चौबीस लाख दाम है। तो इधर वैल्यू निकल जाएगा। ये तो कुल जमीन हो गया उनतीस कट्ठा। अब इधर जो है आपका वैल्यू निकल जाएगा कि भाई ए के पास जो जमीन है इस मौजा के अंतर्गत, ठीक है, मान के चलिए इस मौजा का नाम है रामपुर, क्या नाम है? रामपुर। तो रामपुर मौजा के अंतर्गत ए के पास जितना भी जमीन है उसका वैल्यू हो रहा है पंद्रह तीन अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस और यहाँ पर चौबीस हो जाएगा साठ, यानी साठ लाख का वैल्यू हो रहा है किसका? ए का, ठीक है। थोड़ा सा महंगा रेट लिख दिए हैं, ठीक है, क्योंकि वीडियो चूंकि यूट्यूब पर अगर हम अपलोड करेंगे तो भाई दस साल के बाद भी जो है सो वीडियो रहेगा तो थोड़ा सा महंगा रहेगा, वही ठीक है। और आजकल इतना रेट हो भी गया है, जैसे कि यहाँ पर पाँच कट्ठा का पंद्रह लाख, आजकल गांव घर में भी जो है तीन कट्ठा मतलब एक कट्ठा का तीन लाख चार लाख मिल रहे हैं ऐसी भी, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों ए के पास साठ लाख का जमीन है, बी के पास भी उसका कुछ वैल्यू होगा। बी के पास मान के चलिए कि यहाँ पर जो है, ठीक है, बी का हम इधर लिखते हैं आठ कट्ठा, फिर यहाँ पर जो है मान के चलिए कि दस कट्ठा जमीन है, ठीक है, और यहाँ पर मान के चलिए कि बारह कट्ठा जमीन है। अब यहाँ पर अगर जोड़ा जाए बारह दस बाईस और दस तीस, यानी तीस कट्ठा इसके पास जमीन है। कितना जमीन है? तीस कट्ठा है। अब सबका जो है वैल्यू निकाला जाएगा कि भाई यहाँ पर जो आठ कट्ठा जमीन है उसका वैल्यू क्या होगा, यहाँ पर जो जमीन है उसका वैल्यू क्या होगा, यहाँ पर जो जमीन है उसका वैल्यू क्या होगा। और वैल्यू निकालने के लिए ऐसा नहीं कि अंदाजी निकाला जाता है, ठीक है, आसपास का रेट क्या है, उसका रेट एक्चुअल में क्या होना चाहिए, अधिकारीगण जो है तय करते हैं, उसके आधार पर जो है रेट निकाला जाता है। तब दोस्तों मान के चलिए अब एक ही एग्जांपल लेते हैं कि यहाँ पर इसके पास साठ लाख का जमीन है, तो भाई अगर chakbandi हो रहा है एक जगह, अब यहाँ पर जो है इधर मान के चलिए एक को जमीन पूरा पूरी मिलने वाला है, ठीक है, इस इस जगह एक ही जगह में, तभी ना chakbandi होगा, एक ही जगह मिलेगा तभी ना हम कहेंगे कि chakbandi हुआ है उस जमीन का, ठीक है।
तो जितना जमीन वहां पर मिलेगा, ठीक है, उसका भी वैल्यू साठ लाख के आसपास होगा, तभी chakbandi होना सही माना जाएगा, ठीक है। और chakbandi इसी तरह से होता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि उनतीस कट्ठा जमीन है ए के पास तो यहां पर जो एक जगह जमीन ए को मिल रहा है उनतीस कट्ठा मिले, जरूरी नहीं है। वैल्यू के आधार पर भी देखा जाता है कि यहां पर कितना मिलना चाहिए। हो सकता है कि एकदम यहां पर फोर लेन गुजर रहा हो, बहुत कीमती जमीन हो, आसपास में स्कूल वगैरह हो, ठीक है, तो हो सकता है कि उनतीस कट्ठा के जगह पर यहाँ पर इसको बारह कट्ठा मिल जाए या आठ कट्ठा मिल जाए, ये भी हो सकता है। या फिर उनतीस कट्ठा के जगह पर अगर थोड़ा सस्ता जगह में एक को भेज दिया गया, मान के चलिए ये वाला एरिया सस्ता वाला एरिया है, ठीक है, अगर इधर भेज दिया गया, हो सकता है उनतीस कट्ठा की जगह पर इसको चालीस कट्ठा मिल जाए, ये भी हो सकता है। तो वैल्यू को ध्यान में रख करके, क्षेत्रफल को ध्यान में रख करके जो है chakbandi किया जाता है, जमीन को एक जगह किया जाता है, इकट्ठा किया जाता है, इसी को हम लोग दोस्तों chakbandi कहते हैं। हम यहाँ पर एग्जाम्पल ए और बी का दिए, अब बी का भी जो है वैल्यू होगा कुछ, ठीक है, उसको भी जो है वैल्यू के आधार पर जमीन दिया जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर अन्य रैयत होंगे, सबका जो है वैल्यू के आधार पर, क्षेत्रफल के आधार पर जो है सेपरेटेड एक जगह इकट्ठा करके जमीन दिया जाएगा। उसी प्रक्रिया को हम लोग दोस्तों chakbandi कहते हैं। अब ज़्यादा नींबू निचोड़ने से फायदा नहीं है, ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। अब आप कह सकते हैं कि सर क्या फायदा है कि भाई इतना माथा पेची वाला काम करे, किसी को फायदा भी हो सकता है, किसी को नुकसान भी। हाँ भाई, फायदा नुकसान होता है, जरूर होता है। chakbandi होने से फायदा नुकसान होगा, ये तय है, लेकिन फायदे भी बहुत हैं, नुकसान कम है और फायदे बहुत हैं। क्योंकि एक जगह अगर बड़ा जमीन हो जाए तो सोच लीजिए, आजकल क्या है भाई, यहाँ पर मान के चलिए कि एक जमीन है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चला आ रहा है, ए के नाम से था, और ये मान के चलिए दस कट्ठा जमीन था, अब इसका हो गया चार बेटा, ठीक है, चार बेटा में क्या हुआ, अढ़ाई अढ़ाई कट्ठा जमीन बट गया, अढ़ाई कट्ठा, अढ़ाई कट्ठा, अढ़ाई कट्ठा, ठीक है। तब इस जमीन का जो है यहाँ पर चार चार भाग में बट गया। अब इसका भी बेटा जो है यहाँ पर एक दो तीन हो गया, ठीक है, इसका दो हो गया, ये वंश का नहीं है, ठीक है, मतलब निर्वंश एक तरह से कह लीजिए, इसका पांच बेटा हो गया। तो इस तरह से धीरे धीरे बढ़ रहा है पीढ़ी, तो यहाँ पर जमीन का जो साइज है वो धीरे धीरे छोटा होते जा रहा है। अब इस एक का जमीन और जगह होगा, वहाँ पर भी जो है यही हाल, टुकड़ा टुकड़ा हो जाएगा। तो भाई समय के साथ साथ जो है भूमि का जो साइज है वो धीरे धीरे छोटे हो रहे हैं स्वामित्व के आधार पर। तो वैसे कंडीशन में अगर chakbandi होता है तो क्या होगा, एक ही जगह जितना ज़मीन है किसी व्यक्ति का एक ही जगह हो जाएगा, तो खेती करने में, अन्य सुख सुविधाओं में सरकार सरकार के द्वारा जो सुविधाएं दी जाती है उसको अप्लाई करने में बहुत सहूलियत होगी। सिंपल सी बात है, इसको सोचने वाली चीज़ है। हालांकि हम लोग chakbandi के लाभ और हानि पर भी चर्चा करेंगे, चिंता नहीं करना है, लेकिन यहाँ पर मेरा मुख्य फोकस था chakbandi को समाना, समझाना और मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। चलिए पीडीएफ की ओर चलते हैं। अब यहाँ पर इस chakbandi का कार्य कराने के लिए भाई ऐसा नहीं है कि एक आदमी गया, अरे कितना ज़मीन है तेरा पास रे, कहाँ कहाँ है रे, इतना इतना रुपया, चलो यहाँ तुम ले लो, ऐसा तो होगा नहीं। प्रक्रिया के तहत होगा, इसमें बहुत सारे लोग होंगे, स्टेप बाय स्टेप अधिकारी होंगे, तब जाकर के सही, सही ढंग से काम होगा। सिंपल सी बात है। तो चलिए उन अधिकारियों के विषय में भी हम लोग जान लेते हैं ताकि आपको चीज़ें समझ में आवे कि भाई chakbandi में आखिरकार कौन-कौन होते हैं। और chakbandi, चलिए अब दोस्तों यहाँ तक पढ़ दिए थे। chakbandi के लिए बिहार प्रांत में जो है उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी को कानून बनाया गया था। उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में बिहार प्रांत में chakbandi का कार्य आरंभ करने के लिए सरकार का अंतिम आदेश हुआ। तत्कालीन पटना जिला अंतर्गत बिहार शरीफ अनुमंडल के एकंगर सराय ब्लॉक के ग्रामों में chakbandi का कार्य आरंभ किया गया। अब यह नालंदा जिले के हिलसा अनुमंडल में है। बिहार प्रांत में chakbandi के कार्यों में दूसरा स्थान तत्कालीन पटना जिला के बिहार शरीफ अनुमंडल के नूरसराय ब्लॉक के ग्रामों का था। देखिए chakbandi का कार्य बिहार में भी नहीं हुआ सही ढंग से, कहीं कहीं हुआ छुटपुट, ठीक है, क्योंकि जनता से सहूलियत नहीं मिली, सिंपल सी बात है। बहुत सारे राज्यों में chakbandi नहीं हुआ, जनता से सहूलियत ही नहीं मिली। लोगों को डर है भाई कि chakbandi होगा, भाई जो दबंग दबंगई लोग हैं, जो पैसे वाले लोग हैं, पैसा दे करके अपना अच्छा जगह में ले लेंगे, हमको बुरा जगह में भेज देंगे, और ऐसा हुआ भी करता है, ठीक है। तो इस डर से जनता के द्वारा सहूलियत ना मिलने से chakbandi का कार्य नहीं हो पाया बहुत सारे राज्यों में, ठीक है। chakbandi दो तरह का, दो तरह से होता है। एक होता है ऐच्छिक chakbandi, ठीक है, इसको भी थोड़ा सा जान लीजिए। chakbandi जो है दो तरह से होता है, ठीक है। एक है आपका ऐच्छिक chakbandi, ठीक है, कहाँ लिखें कहाँ लिखें भाई, चलिए थोड़ा सा यहाँ, अरे इधर ही कहीं लिख देते हैं, समझा देते हैं। एक होता है ऐच्छिक, ऐच्छिक chakbandi और दूसरा होता है अनिवार्य chakbandi. ऐच्छिक chakbandi का दोस्तों मतलब होता है कि भाई उस गांव में, उस मौजा में जनता की सहूलियत है, जनता मदद करेंगे chakbandi होने के लिए, जनता सपोर्ट करेंगे कि chakbandi हो हमारे यहाँ, तो अगर रैयत ये चाह रहे हैं कि chakbandi हो, हमको फायदा है, तो फिर उसे हम लोग ऐच्छिक chakbandi कहेंगे, क्योंकि वहाँ के जनता की इच्छा के अनुसार chakbandi हो रहा है। और ये जो ऐच्छिक chakbandi है इसमें ज़्यादा झोल झपेटा नहीं होता है, बहुत ही आसानी से हो जाता है। होता है झोल झपेटा, ऐसा नहीं कि ऐच्छिक है तो भाई किसी के साथ अगर गलत किया जाएगा तो वो मानेगा, ऐसा बात नहीं है, ठीक है। आवाज़ उठेगा, बहुत सारी प्रॉब्लम आएंगे, लेकिन ऐच्छिक chakbandi जो है दूसरा chakbandi के मुकाबले जो है बहुत जल्दी समाप्त हो जाया करता है। एक होता है अनिवार्य chakbandi, ठीक है, अनिवार्य chakbandi मतलब कि वहाँ का जनता चाहे या ना चाहे जबरदस्ती chakbandi करवाना कानून बना करके, ठीक है, या फिर इसको अनिवार्य chakbandi को कानूनी chakbandi भी कहा जाता है कि वहाँ पर chakbandi होना चाहिए और जनता को विश्वास नहीं है, वहाँ सपोर्ट नहीं है, तो वैसे कंडीशन में जो है chakbandi अगर होता है उसको हम लोग अनिवार्य chakbandi कहते हैं। और अनिवार्य chakbandi होने में बहुत झोल झपेटे होते हैं, ठीक है, और बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं और देरी भी होती है, सिंपल सी बात यही है ऐच्छिक chakbandi और अनिवार्य chakbandi. चलिए दोस्तों अब हम लोग चलेंगे chakbandi के लिए। अच्छा ये तो हम पढ़ ही दिए पूरा, ठीक है। अच्छा और आगे है हम्म भारत में 1921 ईस्वी में chakbandi का कार्य पंजाब प्रांत से आरंभ हुआ। आज़ादी से पहले अगर देखा जाए तो पंजाब प्रांत में जो है chakbandi का कार्य अच्छा ढंग से हुआ और वहां के जनता से सहूलियत भी मिली chakbandi कराने में, ठीक है, और सरकार को कृषकों से अधिक से अधिक सहानुभूति भी मिली। पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में chakbandi का कार्य समाप्त हो चुका है। देखिए पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में chakbandi का कार्य हो चुका है। बाकी राज्य जो हैं कुछ कुछ हुआ, नहीं हुआ, कहीं पर कुछ भी नहीं हुआ, तो बहुत सारे प्रॉब्लम हैं। chakbandi विभाग के लिए नियम कानून बनाने का अधिकार विधानसभा को प्राप्त है। देखिए सबसे पहली बात आप ये ध्यान में रखिए, जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो हालांकि देखा जाए तो बहुत सारे स्टेट का जो लॉ है वो लगभग समान है, कुछ कुछ वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा, लेकिन आपको इतना ध्यान में रखना है कि भूमि जो है राज्य सूची का विषय है, हर राज्य का अपना अपना कानून होता है। हालांकि बहुत आपको समानताएं देखने को मिलेंगी, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। हालांकि amin का जो कोर्स है, अमानत का जो कोर्स है, नापी जोखी करने का जो आ, कला है, ये तो समान ही है, लेकिन कुछ टेक्निकल टर्म, ठीक है, कुछ नियम अलग हो सकते हैं, लेकिन नापने जोखने वाला चीज़ तो भाई साइंटिफिक चीज़ है, ये तो सब जगह सेम ही रहेगा, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझना है। तो जो भूमि है वो राज्य सूची का विषय है, राज्य ही उस पर कानून बनाएगा। तो chakbandi कराना हो या सर्वे कराना हो, जो भी कराना हो, राज्य ही फैसला लेगी, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों chakbandi विभाग के लिए नियम कानून बनाने का अधिकार विधानसभा को प्राप्त है और विधानसभा में बहुमत बनाए गए, बहुमत से बनाए गए कानून की स्वीकृति विधान परिषद से प्राप्त होने पर ही व्यवहार में लाया जाएगा, ठीक है। अगर विधानसभा में जो है वहां पर बहुमत मिल गई, कानून पास हो गया कि chakbandi होना चाहिए, chakbandi इस तरह से होगा, ठीक है, तो जब विधानसभा से पास हो जाएगा तो विधान परिषद में, ठीक है, भेज दिया जाएगा। और जिस राज्य, बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जैसे झारखंड राज्य में जो विधान परिषद नहीं, विधानसभा ही है केवल, ठीक है, तो जहां पर विधान परिषद है, विधान परिषद से पास होगा तब जाकर के अप्लाई होगा और chakbandi कार्य शुरू होगा।
ठीक है। तो अगर chakbandi का कानून बनता है तो अगर दोनों सदन हैं अगर राज्य में, ठीक है, विधानसभा और साथ में विधान परिषद, तो दोनों जगह से पास होंगे, उसके बाद ही जो है व्यवहार में लाया जाएगा उस कानून को, ठीक है। जिस राज्य में विधान परिषद ना हो वहाँ विधानसभा का ही अंतिम निर्णय होगा, ठीक है। अगर विधान परिषद नहीं है तो विधानसभा से पास हो गया तो कानून बन गया, सिंपल सी बात है। आपको यह भी जान लेना चाहिए कि भूमि राज्य सूची का विषय है जिस पर कानून बनाने का अधिकार राज्य को प्राप्त है, ठीक है। चलिए दोस्तों अब यहाँ पर आते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। अभी हम आपको बताने जा रहे थे, जिसमें एग्जाम्पल दे रहे थे कि भाई chakbandi का मतलब क्या होता है, बोले थे कि भाई कुछ टेक्निकल टर्म है, कुछ लोग हैं जो इसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ठीक है। ऐसे नहीं है आसान बात की chakbandi हो जाएगा, बहुत सारे अधिकारीगण होते हैं। तो चलिए उनको जानते हैं कि भाई आखिरकार chakbandi कराने में किनका किनका योगदान होता है और किस किस तरह से होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों chakbandi संबंधी कार्यकर्ताओं के नाम एवं उनके कार्य को जानेंगे हम लोग, ठीक है। जैसे चेनमैन हो गया जो चेन को चलाता है, amin हो गया, ड्राफ्टमैन यानी कि prarupkar, ठीक है, मुहर्रिर, पेशकार, चपरासी, सहायक लिपिक, प्रधान लिपिक, kanoongo, chakbandi सहायक पदाधिकारी, chakbandi पदाधिकारी और chakbandi nideshak इत्यादि। तो ये सब जो है सो कार्यकर्ता हैं, अधिकारीगण हैं, ठीक है। तो इनका क्या काम है देखिए, सबसे पहला हम लोग देखेंगे chakbandi amin को। तो amin आप जान ही रहे हैं कि जमीन का नापी जोखी करेगा। तो चलिए यहाँ पर पढ़ के सुना देते हैं। amin का कार्य सरजमीन की पैमाइश और नक्शा की पैमाइश से संबंधित सभी कार्य करने होते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, नक्शा की पैमाइश हो या सरजमीन यानी जमीन की पैमाइश हो, ये सब जो कार्य हैं chakbandi amin को करना होता है। जैसे छोटे छोटे खेतों को मिलाकर एक बड़ा चक यानी खेत बनाकर नक्शा बनाना। अब amin का ये भी काम है कि भाई छोटे छोटे जो खेत हैं कितना है नहीं है तो उसका बड़ा चक बनाना, ठीक है, वहाँ पर वैल्यू क्या है उसके आधार पर सब तालमेल बिठा करके भाई एक बड़ा चक बना देना। तो ये सारी चीज़ें हैं। नक्शा बनाना, क्षेत्रफल निकालना हो गया, प्लॉट नंबर भरना हो गया, प्रत्येक चक के खतियान तैयार करने के लिए नोट तैयार करना इत्यादि, ये सब क्या है chakbandi amin का काम है। amin का काम बहुत महत्वपूर्ण है भाई। amin काम नहीं करेगा, छोटे छोटे चक को नापेगा नहीं कि भाई किसका कितना ज़मीन है, बड़ा चक बनाएगा नहीं तो बड़े बड़े चक मिलेंगे कैसे, बहुत सारी चीज़ें, सिंपल सी बात है, ठीक है। ये चीज़ है दोस्तों। अब यहाँ पर क्या है, देखिए कुछ लोगों को बहुत सारे कंफ्यूजन हो सकते हैं सर chakbandi में किसी को जो है बंजर भूमि मिल जाएगा, किसी को जो है ज़्यादा खेती वाला भूमि मिल जाएगा, तो कभी ये है कभी वो है। तो भाई लाभ हानि के ऊपर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे, बारे किस चिंता इसके लिए आपको नहीं करना है, ठीक है। अभी पहले chakbandi को समझिए, लाभ हानि है भाई। कई बार ऐसा होता है कि भाई एक जगह इकट्ठा करने देने के चक्कर में किसी को बंजर भूमि भी मिल जाया करती है थोड़ा बहुत, ठीक है, तो उससे उसको नुकसान है, ठीक है। अपना खेती जिसमें ज़्यादा खेती होती थी वो चला गया दूसरे के पास, और जो बंजर भूमि थोड़ा कम खेती होती थी वो आ गया उसके पास। तो ये भी, और लाभ हानि के अलग से क्या आप खुद से समझ सकते हैं कि chakbandi से क्या लाभ हानि हो सकता है, इसके लिए अलग से वीडियो बनाने की जरूरत नहीं, लेकिन बनाएंगे, लेकिन आप खुद से भी समझ सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। चलिए दोस्तों, chakbandi amin के बाद आता है prarupkar. prarupkar का क्या कार्य है भाई? prarupkar का, prarupkar का कार्य यह होगा कि ग्राम में chakbandi का कार्य किस प्रकार किया जाएगा। नक्शा बनाकर उस नक्शा में यह दिखाना है कि ग्राम के कौन दिशा में चक बनेगा, ठीक है। और रोड, रास्ता, तालाब, स्कूल, खेल का मैदान, चारागाह, चक में पानी पहुंचने के लिए पैन, नहर, कुआं इत्यादि स्थानों को उचित और शुद्ध शुद्ध नक्शा तैयार करना, यह prarupkar का मुख्य कार्य होता है। यानी prarupkar का कार्य को आप इस तरह समझ सकते हैं कि भाई एक ओवरव्यू देता है, ओवरव्यू, ठीक है, कि भाई अगर ये गांव है, ठीक है, तो किधर गांव के किस तरफ जो है बड़ा बड़ा चक बनाया जाए, ठीक है, अगर यहाँ पर खेती हो रही तो चक किस तरह से बनाया जाए, नहर किधर रखा जाए, तालाब किधर रखा जाए, पानी की व्यवस्था किस तरह से होगी, ठीक है। तो ये सब जो ओवरव्यू जो है वो कौन देता है? prarupkar देता है, यानी प्रारूप तैयार करने वाला prarupkar. फिर ठीक है, उसके बाद amin तो कार्य करता ही है साथ साथ में। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों, उसके बाद आता है नेक्स्ट kanoongo, ठीक है, kanoongo सह अंचल निरीक्षक, ठीक है। अब ये kanoongo क्या है भाई? बहुत ही महत्वपूर्ण पद है, है कि नहीं, इसको आप लोग जानते होंगे जरूर। amin के कार्यों को जांच पड़ताल करना और जहां पर amin से गलती हो गई हो उसे सुधार करना और अपने जांच पड़ताल का रिपोर्ट sahayak chakbandi padadhikari या chakbandi padadhikari के कार्यालय में प्रेषित करना, यह kanoongo का मुख्य कार्य होता है। देखिए यहां पर स्टेप बाय स्टेप जो है ना बढ़ते जा रहा है, पद का वैल्यू बढ़ते जा रहा है। जैसे कि kanoongo के नीचे amin काम करता है, ठीक है, kanoongo के ऊपर भी कोई कार्य करता है, तो उसको जो भी kanoongo के नीचे जो भी काम कर रहे हैं, चाहे prarupkar हो चाहे amin हो, उसके कार्यों की जांच पड़ताल करना, ठीक है, जहां पर गलती है उसे सुधार करना और अपना जो जांच का जो रिपोर्ट है उसको नेक्स्ट के अधिकारी, जो उसके आगे के जो अधिकारी हैं उसको सौंपना, ये काम किसका है? kanoongo का है। तो मुझे उम्मीद है कि आप kanoongo का भी कार्य समझ गए होंगे। अभी संक्षेप में बताएंगे, अभी थोड़ा सा यहाँ पर मोटा मोटी समझ लीजिए, ठीक है। उसके बाद आता है दोस्तों sahayak chakbandi padadhikari. अब यहाँ पर chakbandi पदाधिकारियों की शुरुआत होती है, जिसमें एक sahayak chakbandi padadhikari होता है। amin और kanoongo के कार्यों को देखना। अब इसके नीचे कौन कौन है? amin और kanoongo, इसे सब आ जाएगा, ठीक है। तो उसके कार्यों को देखना और जहां पर amin और kanoongo से गलती हो गई हो तो उसे शुद्ध करके रिपोर्ट chakbandi padadhikari यानी अपने से उच्च अधिकारी को प्रेषित करना, और यदि जनता यानी खेतिहर का कोई उजूर या विनती या शिकायत हो तो उस पर अपना विचार लिखकर chakbandi padadhikari को देना इत्यादि कार्य sahayak chakbandi padadhikari का होता है।
तो chakbandi padadhikari का कार्य भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसके जो नीचे kanoongo काम कर रहा है उसके नीचे जो amin यानी amin kanoongo का जो भी कार्य है उसको सही से जांच पड़ताल करना, कहीं पर अगर कोई दिक्कत होती है तो उसको सुधारना, और कहीं पर कोई शिकायत आती है तो उस पर विचार करना, ठीक है, और उस उस विचार अपने विचार को नेक्स्ट के अधिकारी तक पहुंचाना, ये सारा कार्य जो है sahayak chakbandi padadhikari का होता है। फिर दोस्तों उसके आगे आता है चकबंदी अधिकारी, ठीक है, क्या चीज? चकबंदी अधिकारी क्या है? amin, kanoongo और sahayak chakbandi padadhikari के कार्यों का जांच पड़ताल करना तथा चकबंदी कार्यालय के पूरे कार्य का प्रबंधन करना तथा किए हुए कार्यों का रिपोर्ट chakbandi nideshak के कार्यालय में प्रेषित करना, यह मुख्य कार्य chakbandi padadhikari के होता है। यानी कुल मिलाकर के मोटा मोटी कंसेप्ट समझ सकते हैं कि जो नीचे वाले जितने भी काम कर रहे हैं उसका सही ढंग से जांच पड़ताल करना, अगर किसी तरह का कुछ प्रॉब्लम हो तो उसमें सुधार करना, ये सारी चीज़ें आता है, ठीक है। और जो भी कार्यालय के पूरे कार्य है, कार्यालय में किस तरह से काम होगा, रूल रेगुलेशन हो गया, अनुशासन हो गया, ये सब चकबंदी अधिकारी जो है अच्छा से ये करते हैं, ठीक है। पूरे कार्य को प्रबंध करना, किए जाने वाले कार्यों को रिपोर्ट चकबंदी कार्यालय में प्रेषित करना मुख्य कार्य चकबंदी पद का होता है, ठीक है। चलिए अब सबसे लास्ट जो है वो है chakbandi nideshak, लेकिन बहुत ही खतरनाक, ठीक है। तो chakbandi padadhikari की रिपोर्ट पर अंतिम आदेश देना chakbandi nideshak का मुख्य कार्य होता है, ठीक। किसी पदाधिकारी को पदच्युत करने का यानी ट्रांसफर करने का अंतिम आदेश chakbandi nideshak का ही होने पर उचित समझा जाएगा। चकबंदी के सभी कार्यों को उचित रूप से कराने का भार chakbandi nideshak का होता है, ठीक है। लास्ट है लेकिन सबसे ऊंचा पद है क्या चीज? chakbandi nideshak. तो यहाँ पर सीरियल वाइज चीजों को समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर आ रहे हैं कौन? prarupkar हो गया या फिर amin कह लीजिए। इसके जो नेक्स्ट लेवल के जो अधिकारी हैं वो हैं क्या चीज? kanoongo. kanoongo के जो ऊपर हैं वो है sahayak chakbandi padadhikari, sahayak chakbandi padadhikari, ठीक है। फिर इसके बाद जो आता है वो है सहायक, नहीं सहायक नहीं, सीधे chakbandi, chakbandi padadhikari. और इसके बाद आते हैं क्या चीज? chakbandi nideshak, ठीक है। तो यहां पर सिंपल सी बात है दोस्तों कि जो prarupkar और amin का जो कार्य होगा इसकी देखभाल जो है kanoongo करेंगे, किसी तरह का गलती होगा उसका सुधार करेंगे। और देखिए amin मान के चलिए, देखिए सब का देखभाल kanoongo नहीं करेगा। जैसे मान के चलिए amin सौ प्लॉट को नापा तो kanoongo का काम है कम से कम पाँच से दस परसेंट प्लॉट को नापना, इधर उधर करके जहां पर उनको शंका है वहां पर जाकर के नापेंगे, अगर ठीक ठाक लगेगा तो हाँ भाई आगे जो है सो भेज देंगे, ठीक है। ये चीज़ होता है। ऐसा नहीं कि amin जितना काम किया है अब उस काम को फिर से जो है kanoongo दोहराएंगे, ऐसा होता नहीं है, ठीक है। परसेंटेज बटा हुआ रहता है कि amin जितना काम कर रहा है इसका लगभग थ्री परसेंट या फाइव परसेंट या टेन परसेंट की जांच जो है kanoongo को करनी चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ है।
फिर दोस्तों यहाँ पर kanoongo amin के कार्य को देखरेख जो है kanoongo करते हैं, और kanoongo और amin ये सब सारा का देखरेख, या फिर सीधा सीधी कहिए कि kanoongo का जो कार्य है उसका देखरेख जो है sahayak chakbandi padadhikari करेंगे, और इसके कार्य का देखरेख जो है chakbandi padadhikari करेंगे, ठीक है। और chakbandi padadhikari के बाद जो फाइनल जो रिपोर्ट जाएगा, यानी chakbandi का कार्य जो धीरे धीरे हो रहा है और रिपोर्ट जो नेक्स्ट लेवल के अधिकारी पर जो प्रेषित हो रहा है, जा रहा है, ठीक है, तो फाइनली पहुंचेगा किनके यहाँ, chakbandi nideshak के यहाँ। और chakbandi nideshak के यहाँ अगर फाइनली पहुँच गया वो पेपर, किसी तरह का अड़चन नहीं हुआ, तो समझिए वो चीज़ लागू हो जाएगा और chakbandi होना सफल समझा जाएगा अगर chakbandi nideshak का साइन मोहर हो गया तो, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से जो है chakbandi कराने के विभिन्न अधिकारियों का कार्य होता है और मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। अब देखिए आजकल के chakbandi होंगे, हो सकता है कि इसमें कुछ नया एक अधिकारी को ऐड कर दीजिए, वो अलग चीज़ है, लेकिन जो जनरल चीज़ है उसको समझना आपको ज़रूरी है। अगर जनरल चीज़ जैसे क्या होता है ना कि आप एक हीरो होंडा गाड़ी स्प्लेंडर प्लस चलाना सीख लिए, ठीक है, आपको पता है कि भाई गियर लगेगा ठक ठक ठक, इधर से एक्सीलेटर लेना है, क्लच धीरे धीरे छोड़ना है, ठीक है, तो आपको जनरल रूल पता है, तो कोई भी गाड़ी मिल जाएगा तो आप चला लेंगे, सिंपल सी बात है। अब भाई मोटरसाइकिल सीखने के लिए हम लोग दस तरह का मोटरसाइकिल खड़ा करके हर मोटरसाइकिल को अलग अलग नहीं सीखते हैं, एक ही मोटरसाइकिल को सही सीखते हैं, उसके बाद सारा मोटरसाइकिल को चला लेते हैं। कुछ कुछ नया नया फीचर अगर मोटरसाइकिल में मिल जाए तो क्या दिक्कत है, जनरल चीज़ हमको पता है ना, तो उसको समझना आसान हो जाता है और हम लोग कर भी लेते हैं, चला भी लेते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ जो है हर चीज़ में लगभग होता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप समझे होंगे कि किस तरह से chakbandi का कार्य होता है, chakbandi है क्या, और कुछ हद तक जो है chakbandi के लाभ हानि को भी आप समझे होंगे। हालांकि हम लोग बाद में इस चीज़ को देखेंगे बारीकी के साथ ताकि आपको समझ में आवे, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि chakbandi का परिचय आपसे अच्छा ढंग से हो गया होगा, अच्छा लगा होगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतने ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।